Hello everyone, as you all know, this is Niharika tiwari. So guys, we're back with another video related to a series of business statistics. And जैसे कि हमें पता है हम थ्योरी पोर्शन जो है वो कवर कर रहे हैं correlation से रिलेटेड। सो आज हम टॉपिक कवर करने वाले हैं, इसके बाद हम न्यूमेरिकल पे प्रोसीड करेंगे। वो है आपका न्यूमेरिकल का ही सेक्शन में है, बट ये इतना न्यूमेरिकल नहीं है इसलिए मैं थ्योरी में कवर कर रही हूँ। दैट इज scattered diagram. ठीक है, सो अगर आप मुझे कहीं ज्वाइन करना चाहते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक, सो ये हैंडल्स आपको दिख रहे होंगे, आप यहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो इस वीडियो को हम स्टार्ट करेंगे। So without any further delay let's start this video. तो नाउ गाइस, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आज हम क्या करने वाले हैं, method of measurement of correlation जो है वो समझेंगे। जैसा कि हमें पता है, हमने correlation को अंडरस्टैंड किया, उसके टाइप्स को अंडरस्टैंड किया, राइट, और बहुत सारी चीज़ें, डिग्री ऑफ correlation, ये सारी चीज़ें हमने समझी हैं। नहीं देखें तो पार्ट्स आप चेकआउट कर सकते हैं, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। आज हम करेंगे कि हम correlation को मेजर कैसे करेंगे, उसके क्या तरीके हैं। तो the quantification of relationship between variables is very essential to take the benefit of study of correlation. अब correlation पढ़ लिया है तो उसका बेनिफिट उठाने के लिए जरूरी है कि आप उसके रिलेशन को, जो दो वेरिएबल या जितने वेरिएबल्स के बीच के रिलेशन है, उनको क्वांटिफाई करो। क्योंकि हमने पढ़ा था ना कि हाई डिग्री लो डिग्री तब पता चलेगा जब वो रेंज में लाई करेंगे, और रेंज में लाई कर रहे हैं जीरो पॉइंट टू फाइव है, जीरो पॉइंट सेवन फाइव है, क्या है ये कब पता चलेगा, जब आप उसे कैलकुलेट करोगे, तभी तो पता चलेगा correlation किस डिग्री का है या किस टाइप का है। ठीक है, तो बहुत सारे मेथड आपके आते हैं जिसमें से हम आज पढ़ेंगे scatter diagram. इसके बाद हम जो आपका कार्ल पियर्सन मेथड है, कोफिशिएंट ऑफ correlation, ये पढ़ेंगे। और जो थर्ड मेथड है आपका Spearman rank coefficient of correlation, जिसमें हमें इसका अ, कुछ क्वालिटेटिव एस्पेक्ट भी देखने को मिलेगा, उससे कवर करेंगे। तो आज जो हम करने वाले हैं वो है आपका scatter diagram. आप समझते हैं इसके बारे में। सो गाइस, सबसे पहले आता है कि scatter diagram क्या होता है। हमें ये तो पता है कि मेथड है correlation को कैलकुलेट करने का, लेकिन क्या है? So this is the graphic method of measurement of correlation. ये correlation का कैसा मेथड है? ग्राफिक मेथड है, मतलब कि यहाँ पे हम ग्राफ के थ्रू प्रेजेंटेशन करके पता लगाते हैं correlation का। ठीक है, सो ये याद रखना पहली बात, ग्राफिक मेथड है। It is a dramatic diagrammatic presentation of bivariate data to ascertain the relationship between two variable. दूसरी चीज, जो आपका scatter diagram होता है वहां पे हम बाइवेरिएट डेटा, मतलब कि दो वेरिएबल लाइक एक्स और वाई, इन दो वेरिएबल्स का क्या करते हैं, एक ग्राफ के थ्रू प्रेजेंटेशन करते हैं, ताकि हम जो दो वेरिएबल्स के बीच का रिलेशन है वो क्या कर पाए, पता लगा पाए। तो दो चीज समझी, ग्राफिक मेथड है, दूसरा ग्राफिक मेथड है, और इसमें करते क्या है, दो वेरिएबल्स का हम स्टडी करते हैं रिलेशनशिप। ठीक है, so it is the simplest method of studying the relationship between two variable without calculating any numerical value. बाकी जो मेथड पढ़ेंगे ना इसके आगे, कार्ल पियर्सन और ये स्पीयरमैन रैंक, यहाँ पे आपको न्यूमेरिकल कैलकुलेशन ये सब करनी होगी, लेकिन scatter diagram में कोई भी कैलकुलेशन आपको नहीं करनी है, सिर्फ ग्राफ में उसको प्रेजेंट करना है और पता लगाना है देख के ही कि कैसा correlation है, ठीक है। So how to draw scatter diagram. अब क्वेश्चन आ रहा होगा scatter diagram ड्रॉ कैसे करेंगे। अब देखिए, under the method the given data are plotted on graph paper. आप सबने, बहुत लोगों ने, ऐसा कुछ होगा ही नहीं कि बहुत कोई कह दे कि मैंने ग्राफ पेपर यूज ही नहीं किया। हम सब आज तक ग्राफ पेपर यूज करके आए, हमें पता है कि ग्राफ पेपर हम कैसे प्रेजेंट करते हैं। ये ग्राफ पेपर है, यहाँ एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, या ये वाई ले लेते हैं, ये एक्स एक्सिस ले लेते हैं, और यहाँ पे हम जो भी यूनिट होती है उनको प्रोड्यूस करके अपना ग्राफ बनाते हैं, ठीक है। तो वही है कि under this method given data जो भी आपको वैल्यूज दी होंगी आप उसको ग्राफ पेपर में प्लॉट करोगे, ठीक है, in the form of dot, dot के फॉर्म में। For each pair of X and Y values we put dot and thus obtain many point of the observation. Dot dot लगा के हम एक ग्राफ पेपर में प्रेजेंटेशन करते हैं, ठीक है। Usually an independent variable is shown on X axis. X axis पे यूजुअली इंडिपेंडेंट वेरिएबल शो करते हैं और जो वेरिएबल डिपेंडेंट होता है उस इंडिपेंडेंट वेरिएबल पे उसे हम वाई एक्सिस पे शो करते हैं। Once the values are plotted on graph paper, it will relieve, reveal the type of correlation between x and y. और एक बार हमने जब वैल्यूज को प्लॉट कर लिया तो वो हमें बता देगा कि ये correlation आपका कैसा है, ठीक है, पॉजिटिव है, नेगेटिव है, हाई डिग्री, लो डिग्री, सब बता देगा, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कैसे हम करते हैं एग्जैक्ट पॉइंट। तो नाउ गाइस, जैसे कि हमने डिस्कस किया था कि हम यहाँ पे समझेंगे को जो scatter diagram था उसके टाइप्स को। तो पहले आएगा आपका परफेक्ट को पॉजिटिव correlation, ठीक है। ये सारी चीजें आप छोड़ दीजिए, ये पूरा जो मैं बता चुकी हूँ वही है। यहाँ पे हम समझेंगे पहला आपका perfect positive correlation. Perfect positive correlation जो है scatter diagram के थ्रू कैसे पता चलेगा कि ये जो डायग्राम शो कर रहा है वो परफेक्ट पॉजिटिव correlation. हमने पढ़ा था कि पॉजिटिव correlation क्या होता है, जब भी हमारा जो इंक्रीज है या डिक्रीज है, जो वेरिएबल्स हैं उनका जो डायरेक्शन है वो क्या है, या तो सेम डायरेक्शन में इंक्रीज हो रहा है, सेम डायरेक्शन में डिक्रीज हो रहा है। और परफेक्ट वर्ड आता है, इसका मतलब क्या होता है कि परफेक्ट पॉजिटिव है, मतलब कि प्लस वन में आंसर आ रहा है आपका, ठीक है। और हमने पढ़ा था कि जो हमारा परफेक्ट जो पॉजिटिव परफेक्ट पॉजिटिव है वो हमें क्या शो करता है कि जो भी वेरिएबल्स में चेंज है वो क्या है हमारा इक्वल है, मतलब सेम प्रपोर्शन में दोनों क्या हो रहे हैं, एक ही तरह या तो बढ़ रहे हैं या तो घट रहे हैं, ठीक है। तो ये हमने समझा था, आप अगर नहीं देखा तो उससे पहले वाला पार्ट देखेंगे। तो इस केस में जो भी आपका scatter diagram में जब आप पॉइंट प्लॉट करोगे तो एक स्ट्रेट लाइन आपको मिलेगी जो कि आपकी लोअर लेफ्ट हैंड से, मतलब कि जो भी नीचे है लोअर लेफ्ट हैंड से अपर राइट हैंड जा रही होगी, मतलब कि एक इंक्रीजिंग एक लाइन दिखेगी आपको, ठीक है। अब देखते हैं डायग्राम के थ्रू कि कैसा आपको दिखेगा। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं, अगर आपका जो आंसर है वो परफेक्ट पॉजिटिव correlation है, इसका मतलब जब आप प्लॉट करोगे पॉइंट्स, ठीक है, तो आपको जो एक डायग्राम देखने को मिलेगा वो खुद दिखेगा ऐसा, मतलब कि ये क्या है आपका ऊपर की ओर जा रहा है। डायरेक्शन में शो कर रही हूँ कि ये ऊपर की ओर क्या हो रहा है, जा रहा है आपके पॉइंट्स। जो आपने पॉइंट प्लॉट कर लिए, अब ये जो भी लाइन आपको मिलेगी पॉइंट की वो मिलेगी एकदम ऊपर, ठीक है, मतलब कि ये स्ट्रेट जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये पहली बात तो आपका पॉजिटिव है तो जो भी आपका आएगा वो ऊपर की ओर जाएगा, ठीक है, अपवर्ड स्लोपिंग कर्व आपको मिलेगा। और सिंस ये परफेक्ट है तो जो भी लाइन होगी वो बिल्कुल प्लेन एकदम सटीक पतली सी लाइन आपको सीधी की ओर मिलेगी, ठीक है। इसी तरीके से अगर आपका परफेक्ट नेगेटिव correlation है तो जब आप प्लॉट करोगे डायग्राम में पॉइंट्स को तो जो भी आपको ग्राफ मिलेगा, हमें पता है जो नेगेटिव correlation होता है वो हमें क्या शो करता है कि जो भी दो वेरिएबल्स हैं या उनमें क्या है कि एक अगर इंक्रीज हो रहा है तो दूसरा डिक्रीज हो रहा है, ठीक है। और परफेक्ट था तो हमने समझा कि सेम प्रपोर्शन में एक बढ़ रहा है और एक घट रहा है, ठीक है। ये हमें मीनिंग क्लियर है, नहीं क्लियर है तो आप पहले वाला पार्ट देख के आइए, आपको क्लियर होगा कि मैं क्या बोल रही हूँ। तो इस केस में जो भी आपको जब आप पॉइंट प्लॉट करोगे scatter diagram में तो जो आपको लाइन मिलेगी वो डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व मिलेगी, नीचे की ओर आएगी वो, ठीक है। और दूसरा वो एकदम मतलब कि प्लेन सी पतली सी ये लाइन होगी, डॉट कनेक्ट होंगे, ऐसा नहीं हो आपको ये नहीं लगेगा कि कहीं ना कहीं स्प्रेड हो रहे, सीधी लाइन में आपको वो पॉइंट जो है वो आपस में मिलते हुए दिखेंगे। तो अगर परफेक्ट पॉजिटिव है तो ऊपर, और अगर परफेक्ट नेगेटिव है तो वो आपको डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व के फॉर्म में दिखेगा। तो ये आपको समझ में आएगा कि आपको आंसर अगर ऐसा डायग्राम आ रहा हो क्या बताओगे। सिंपल सीधी स्ट्रेट लाइन आई तो वो परफेक्ट है, ऊपर की ओर जा रही तो वो पॉजिटिव है, परफेक्ट पॉजिटिव, सीधी स्ट्रेट लाइन है और नीचे की ओर आ रही है तो वो परफेक्ट नेगेटिव है, ठीक है। ये पॉइंट आपको क्लियर हुआ यहाँ पे। नेक्स्ट अगर हम देखें तो हमारा अगर हाई पॉजिटिव correlation कैसे पता चलेगा, सबसे पहले पॉजिटिव correlation है तो वो आपको अपवर्ड जाएगा, जैसे हमने पहले देखा था। तो ये देखो लाइन तो आपकी देख रहे हो आप ऊपर से नीचे से ऊपर की ओर जा रही है, ठीक है, तो पॉजिटिव correlation है। और अगर परफेक्ट होता तो एकदम पतली exact to the to the point वाली लाइन सीधी मिलती, लेकिन यहाँ पे सीधी लाइन एकदम एग्जैक्ट तो नहीं मिली है, बट हम कुछ देख रहे हैं कि ये हमें एक बैंड टाइप का फॉर्म हो रहा है, मतलब सीधी तो लाइन है लेकिन आसपास ऐसे फॉर्म होके आपको लाइन मिल रही है सीधी में, ठीक है। तो ये क्या है आपका हाई पॉजिटिव correlation है। मैं लैपटॉप के थ्रू ड्रॉ कर रही हूँ तो एकदम क्लियर ड्रॉ नहीं हो रहा है, बट आई होप कि आपको समझ में आ रहा है कि क्या मैं बोल रही हूँ। अगर नेगेटिव correlation है तो पहले तो वो डाउनवर्ड आपको मिलेगा और हाई है इसका मतलब सीधी परफेक्ट वाली लाइन तो नहीं होगी, लेकिन उस लाइन के आसपास वो डॉट जो है वो लाई करेंगे, ठीक है। तो ये अगर आपको ऐसा डायग्राम दिखे तो आप समझ जाओगे ये हाई नेगेटिव correlation है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें, नेक्स्ट आता है आपका लो पॉजिटिव correlation। हमने पढ़ा positive perfect positive correlation, perfect negative correlation, high positive correlation, high negative correlation. अब हम पढ़ेंगे लो पॉजिटिव correlation। जब हमने हाई पॉजिटिव correlation पढ़ा था तो हमने देखा था कि अगर स्ट्रेट लाइन है तो उसके आसपास जो थे वो पॉइंट थोड़े आसपास लाई कर रहे थे।
तो ये हमने बोला था हाई पॉजिटिव है, स्ट्रेट लाइन में तो नहीं है लेकिन हाँ कुछ आसपास पॉइंट है। लेकिन लो पॉजिटिव correlation में है कि ऊपर की ओर तो जा रहा है लेकिन जो पॉइंट है वो बहुत दूर दूर आपको देखने को मिल रहे हैं। मान लो ये स्ट्रेट लाइन है तो इसके आसपास नहीं और बहुत फैले फैले, तो ये क्या होगा आपका low positive correlation. Low negative correlation क्या होगा, नीचे की ओर दिखेगा, मतलब कि ऊपर से नीचे की ओर है तो हमेशा नेगेटिव होगा, और लो है इसका मतलब परफेक्ट स्ट्रेट लाइन मिलती तो परफेक्ट हो, परफेक्ट नीचे की ओर मिलती। सॉरी ये वाली लाइन नहीं, दूसरी लाइन हम लोग कंसिडर करेंगे, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ से हटाती हूँ। अब आप देखो क्या मैं बता रही हूँ आपको, अगर नेगेटिव है ना, अगर परफेक्ट नेगेटिव होता तो नीचे की ओर स्ट्रेट लाइन आती, ठीक, समझ गए। अगर आपका हाई नेगेटिव होता तो जो पॉइंट होते हैं वो कुछ इसके आसपास ही लाई करते, एग्जैक्ट बैंड में ना लाई करते, लेकिन हाँ कुछ आसपास आपको देखने को मिलते। लेकिन अगर लो है तो और बिखर अदो पॉइंट कि पॉइंट और बिखरे बिखरे आपको मिलेंगे। अब ये मैंने डाउनवर्ड, ये मैंने इंक्रीजिंग वाला बना दिया है, लेकिन नेगेटिव में ये अपोज मतलब बिल्कुल सेम ही होगा। अगर नीचे आपको ये आता हुआ दिखा, एकदम स्ट्रेट दिखा तो परफेक्ट नेगेटिव, आसपास कुछ पॉइंट दिखे तो हाई नेगेटिव, और बहुत दूर दूर पॉइंट है तो low negative correlation. I hope कि अब आप बिल्कुल समझ गए हैं, ठीक है। लास्ट वाला हमने पढ़ा था नो correlation. नो correlation मतलब क्या है कि कोई correlation है ही नहीं। इसका मतलब कि ना तो आपको परफेक्ट की तरह स्ट्रेट मिलेगा, ना तो आपको उसके आसपास कुछ पॉइंट मिलेंगे, ठीक है, ना तो उसके दूर दूर कुछ पॉइंट मिलेंगे, ऐसा फैला फैला मिलेगा स्कैटर्ड कि आप खुद ही देख के बोलोगे कि भाई कोई correlation नहीं है, ना तो मुझे बढ़ता हुआ दिख रहा है, ना मुझे नीचे की ओर दिख रहा है, ना ही कुछ आसपास दिख रहा है, बिल्कुल फैला फैला है, ठीक है। तो वो कौन सा scatter diagram आप के थ्रू आप क्या बताओगे कि वो नो correlation वाली चीज आपकी है। तो यहाँ पे हमने समझा कि अगर आपका correlation scatter diagram के थ्रू परफेक्ट पॉजिटिव होगा तो क्या होगा, परफेक्ट नेगेटिव होगा तो क्या होगा, हाई पॉजिटिव होगा तो क्या होगा, हाई नेगेटिव होगा तो क्या होगा, लो पॉजिटिव, लो नेगेटिव और नो correlation, है ना। ये सारी चीजें हमने यहाँ पे कवर की हैं। तो सबसे पहले आप क्या कर लो, इन वैल्यूज को देख लो जो आपको क्वेश्चन में देगा, जैसे कैपिटल एम्प्लॉयड है, प्रॉफिट है, इस तरीके का क्वेश्चन आएगा आपके पास, टेबल में आपको वैल्यूज दी होंगी। एक को मान लो एक्स एक्सिस वाले पॉइंट, ठीक है, पहले वाले को मान लिया हमने एक्स एक्सिस में जो हम प्लॉट करेंगे और इनको मान लिया हमने जो वाई एक्सिस में हम प्लॉट करेंगे। अब मैं नीचे जब आपको दिखाऊंगी तो ये वाला टेबल आपको नहीं शो हो पाएगा, इसलिए टेबल आप अपना स्क्रीनशॉट ले लो या दिमाग में रखो कि one three two five three four ऐसे करके हमें प्लॉट करना है। अब हम नीचे देख के समझेंगे कि कैसे आप ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन इसका करोगे। तो गाइस हमने देखा था ना जो हमारे पॉइंट हमें प्लॉट करना है, यहाँ पे हमने कैपिटल एम्प्लॉयड, ये मान लो ये हमारी एक्स एक्सिस है, ये हमारी वाई एक्सिस है, हमने प्लॉट कर लिए पॉइंट। कैपिटल एम्प्लॉयड की पहले वाली वैल्यू अगर आपको टेबल में याद हो तो हमारी वन थी और थ्री थी, है ना, दूसरी टू और फाइव थी।
तीसरी आपकी थ्री और फोर थी। यहाँ पे मैंने कुछ वैल्यू लिख दी है क्योंकि वो मैं आपको शो नहीं कर पाऊंगी। तो ये आप समझो ही ऐसे था। तो वन और थ्री मतलब कि एक्स एक्सिस पे आपका वन होगा और वाई एक्सिस पे आपका थ्री होगा। तो हमने यहाँ पे पॉइंट लगा दिया जहां पे हमारा मिल रहा है दोनों, टू और फाइव। तो जो पॉइंट आपका जहां मिला है उस जगह पे हमने क्या किया, इनको पॉइंट लगा दिया। आप पॉइंट लगाना जोड़ना मत, मैं आपको बस क्लियर करने के लिए इसको जोड़ के बता रही हूँ कि हमने ये कैसे किया है, ठीक है। और फिर आपने देखा था कि आपका थ्री था और कुछ फोर था, है ना। तो इस तरीके से हमने क्या किया, इस पॉइंट जो है वो हमने लगा दिए। आपको पॉइंट लगाना है, ड्रॉ नहीं करना है, जिससे आपको क्लियर हो पाए। तो मैंने इसको सिर्फ आपको समझाने के लिए किया है, इसको रब कर देते हैं, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया। जब आप पॉइंट प्लॉट कर लोगे तो आपको ये देखने को मिलेगा। अब आप देख के समझना होगा जो हमने थ्योरेटिकल समझा आप कैसे अप्लाई करोगे। सबसे पहले जो ये पॉइंट आ रहा है ये ऊपर जा रहा है, कहा जा रहा है अपवर्ड स्लोपिंग है। अपवर्ड स्लोपिंग है, इसका मतलब जो भी correlation है वो आपका क्या है, पॉजिटिव वाला है। तो पॉजिटिव correlation होगा, क्लियर। आप बताओ परफेक्ट है, हाई पॉजिटिव है या लो पॉजिटिव है? तो देखो परफेक्ट पॉजिटिव होता ना तो पॉइंट बिल्कुल इसी लाइन में ही आते, जो कि आपको देखने को नहीं मिल रहा है, सेम सीधी लाइन जाती नहीं दिख रही है। अगर आपका हाई होता तो जो ये पॉइंट है वो बिल्कुल लाइन के पास पास होते, तो हम देख रहे हैं अगर सीधी लाइन ये है तो हाँ पॉइंट काफी पास पास है। तो इसका मतलब ये आपका कैसा है, हाई पॉजिटिव correlation. अगर ये लो पॉजिटिव होता ना तो पॉइंट और दूर दूर आपको स्कैटर दिखते हैं, जो कि आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहे हैं। तो ये आप कैसे पता लगाओगे scatter diagram से, क्लियर हो गया। तो ये आपका क्या आया, आपका ये हाई पॉजिटिव correlation आया है। तो इस तरीके से क्वेश्चन हो सकता है आपके एग्जाम में पूछे, ठीक है। आपको ये एक ओवरव्यू पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली क्या चीजें होती हैं। आई होप कि समझ में आई होंगी। स्टिल कोई भी डाउट है उसे आपको कमेंट सेक्शन में पूछना है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है देन प्लीज इसको आप लोग लाइक करें और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.